मैंने कैन्वीज कमपनी का मैक्सो का फसल पर छुड़काओ करवाया क्या कहा कैन्वीज कमपनी का मैक्सो हाँ कैन्वीज कमपनी का मैक्सो सायद आपको मालूम नहीं ठाकुर सहाब मैक्सो, फसल, पधो एवं फूलों को पूर्ण रूप से विक्सित करने में मदद करता है मेरी मानो तो तुम भी कैन्विस का मैक्सो लाओ और फसलों की अधिक उपज पाओ अच्छा अगर ये बात है तो मैं भी आज ही कैन्विस का मैक्सो लाओंगा और अपनी फजल पर छिलकाओ कराओंगा फिर देखना मेरी फजल भी तेरी तरह होगी कैन्विस पेश करती हैं मैक्सो फसलों पौधों फूलों की उपश को बढ़ाता है मैक्सो फसलों पौधों फूलों की उपश को बढ़ाता है मैक्सो ये एक शक्ति वर्धक, फूलो, तेजक एवं उपज विरधी कारक उत्पाद है मैक्सो ये सभी प्रकार की फसलों जैसे कपास, धान, गेहू, सोयबीन, मिर्च, बैगन, टमाटर वा अन्नी सबजियों, दाली, तिलहन, फलो, आधी की पैदावार को बढ़ाता है मैक्सो अमीनो एसिट, नाइटो बेंजेन और प्राकृतिक रूप में उपलब्ध विजेटेबिल प्रोटीन विद्मान है मैक्सो फसल को शक्ति प्रदान कर बिमारी से बचाता है मैक्सो फसल में फूल आने के समय फूल ना आने पर तीन मिली लीटर प्रती लीटर पानी के साथ मिला कर छिड़काओ करने से फूलों का भारी संख्या में आना शुरू हो जाता है जिससे फसल की पैदावार अच्छी होती है मैक्सो फूलों के आने के बाद फूलों के दुबारा से जड़ जाने को दो मिली लीटर प्रती लीटर पानी के साथ मिला कर छिड़काओ करने से फूलों का जड़ना बंध हो जाता है फूलों का अच्छी मात्रा में आना भी शुरू हो जाता है जिससे फसल की पैदावार अच्छी होती है मैक सो फसल के बोनिंग या रोपने के 15 दिन बाद छुड़काओ करती है और अगला छुड़काओ 25 दिन के अंतराल से करने पर फसल की पैदावार में भरपूर बढ़ोतरी होती है मैक सो फूलों के आकार वच्छमक को भी बढ़ाता है मैक सो फूल वाली फसलों के निज संजीवनी का काम करता है मैक सो प्रतिशत बायो और्गैनिक उत्पाद है जी है किसान बायो हमेशा अपने खेतों में अपनी जमीनों में कैन्वीज इंडस्टीज लिमीटेट के बायो और्गैनिक प्रोड़क इस्तमाल करे क्योंकि ये प्रोड़क फसलों के मित्र है जैसे अपसे कुछ वर्षों पहले हमारे खेतों जमीनों में बड़ी संख्या में फसल का मित्र घैसा होता था जिसको केचवा भी कहते हैं वही घैसा हमारी जमीनों में रहता था जमीन पर रेंगता था मिट्टी खाता था और हमारे खेतों में बीट करता था यानि घैसे की मिट्टी जिसे कहते हैं वो घैसे की मिट्टी हमारी जमीनों को ताकट देती थी उस मिट्टी से जमीन मुलायम, भुरबुरी और उबजाव बनती थी इसलिए हमारी जमीनों में ताकत होती थी घैसे की मिट्टी हर तरह की फसलों को खाज जैसी ताकत देने का काम करती थी जिससे हमारी फसले अच्छी और पैदावार भी ज्यादा होती थी खेतों में बिमारी भी कम होती थी किसान भाईो आज हमारे खेतों में फसल का मित्र घैसा नजर नहीं आ रहा है इसलिए हमारे जमीनों में कमजरी है आज केमिकल की दवाईों के प्रियोग से घैसे तदा बहुत से जिवावू जो जमीन में रहकर जमीन को ताक्त देते थे सब के सब मर गए है आज के दोड़ में ये घैसे जैसे फसल मित्र हमारे खेतों में नजन नहीं आ रहे हैं जिस की कमी की वज़े से हमारी फसले भी अच्छी नहीं हो रही है किसान भाईयो अगर आप चाहते हैं कि हमारी जमीनों में फिर से वही पुरानी वाली ताकत आ जाए फसले अच्छी निरोगी होने के सासाथ पैदावार भी अच्छी हो ज्यादा होने लगे तो Canviz Company के वायो और्गोनिक प्रोडट्ट ही इस्तमाल करें Canviz के प्रोडट्ट से फिर वही पुरानी वाली ताकत जमीनों को मिल रही है और पैदावार भी अच्छी हो रही है दोस्तो जब जमीन में ताकत होती है और जब जमीन में बीज डाला जाता है तो बीज भी खुश होता है बीज के अंदर जो तमनाय और आरजवे होती है वो अंकुर बनकर फूटने लगती है और मचलता हुआ अंकुर उपर आ जाता है बीज को होती है जब नजबो नुमा की आरजव कोपले रहा से पत्थर को हटा दीती है भी किसान भाईयों कैनवीज कंपनी के एग्रू प्रोडक्ट से बरिली, लखनव, इलाहबाद, पटना, बिहार, कानपुर, काशीपुर, रुद्धरपुर, पिलीभीत, आदी जीलों में कैनवीज कंपनी के एग्रू प्रोडक्ट से बहुत अच्छी रिजल्ट बिल रहे हैं मैंने कैनवीज कंपनी का मैक्सो का फसल पर छुड़काओ करवाया क्या कहा कैनवीज कंपनी का मैक्सो हाँ कैनवीज कंपनी का मैक्सो, सायद आपको मालूम नहीं ठाकुर सहाब मैक्सो, फसल, पधो एवं फूलों को पूर्ण रूप से विख्षित करने में मदद करता है मेरी मानो तो तुम भी कैन्विस का मैक्सो लाओ और फसलों की अधिक उपज पाओ अच्छा अगर ये बात है तो मैं भी आजी कैन्विस का मैक्सो लाओंगा और अपनी फजल पर छिलकाओ कराओंगा फिर देखना मेरी फजल भी तेरी तरह होगी कैन्विस पेज करती हैं मैक्सो